भग्तों, आप सभी को दिपावली की बहुत बहुत शुप कामनाएं। दिपावली का पर्व प्रतिवर्ष कार्तिक मास में कृष्ण पक्ष की अमावस्या को मनाया जाता है। इस पर्व को मनाने के कई कारण बताये जाते हैं। कहा जाता है के इस दिन प्रभूश्री राम, माता सीता और भ्राता लक्ष्मन के साथ 14 वर्ष का बनवास काटकर अयोध्या लोटे थे। इनके आने की खुशी में ही अयोध्या वासियों ने सारे नगर में दीब जलाकर इनका स्वागत किया था। तभी से दिपावली का पर्व मनाया जाता है भक्तो। देवों और दैत्यों के बीच जब समुद्र मन्थन हुआ था। तो उससे लक्ष्मी माता प्रकट हुई। और जिस दिन लक्ष्मी माता प्रकट हुई। उसी दिन कार्तिक मास क्या मावस्या थी। लक्ष्मी माता के जनम दिवस के रूप में भी इस पर्व को मनाया जाता है। देवों के नायक श्री गनेश जी लक्ष्मी माता की दत्तक पुत्र है। और इसी लिए दिपावली पर इनका पूजन भी विशेश रूप से किया जाता है। एक पुराणिक कथा के अनुसार लक्ष्मी माता का इस दिन पूजन करने का विशेश महत्व है भक्तों तो आईए भक्तों सुनाते हैं वो कथा जिसे सुनने से घर में लक्ष्मी का आगमन होता है और घर सुख समपत्ती से भर जाता है तो भक्तों दोनों हाथ उठाकर मेरे साथ बोलिये लक्ष्मी माता की क्यों दीपावले का हम सारे कुछ सब मनाते हैं क्यों दीपावले का हम सारे कुछ सब मनाते हैं आओ हम दीपावले की तुमे कथा सुनाते हैं जे जे लक्ष्मी माता तुम अलधन की गाता जे जे लक्ष्मी माता तुम अलधन की गाता कार्दिक मास के अम मस्या को परव ये आता है हरसी खुशी के साथ इसे संसार मनाता है इस दिन धर में दीप चला कर करते हैं प्रकाव हर कोई नए बस्त्र अभोशन पहनता इस दिन खाव लक्ष्मी जी गडिशक होता इस दिन है पूजन इनकी पूजन से मिटती है जेवन की उलजन दीप वली त्योहार की भकतों प्रचलित कई कथाए आओ कुछ कथाए उनकी तुमको हम बतलाए इस दिन आनंद से सारे क्यों खुशी मनाते हैं आओ हम दीप वली की तुम्हे कथा सुनाते हैं हम कथा सुनाते हैं जे जे लख्मी माता तुम अनधन की जाता जे जे लख्मी माता तुम अनधन की जाता अवध के राजा राब चंद्र ने पाया था बनवास चोदा वर्ष के खातिर लच्मण और सिया गैसा चोदा वर्ष के बाद योध्या में वापस आएं नगर बासियों ने घर गर में घी के दीप जलाएं सारी योध्या नगरी को था दुलहन जैसा सजाया इस दिन को सब ने ही दिपावली उत्सव जैसा मनाया कहते हैं तब से इस उत्सव को मनाते हैं रामजी के आने की खुशी में दीप जलाते हैं और भी कुछ है कथाएं आओ तुम्हें सुनाते हैं हम तुम्हें सुनाते हैं आओ अओ हम दीपावली की तुम्हें कथा सुनाते हैं मम कथा सुनाते हैं जे जे लख्मी माता तुम अनधन की गाता लक्ष्मी और गणेश जी का फूजन इस दिन क्यूं होता आओ इसके बारे में मैं तुमको हूँ बतलाता इक लड़ की जो पिता के संग जंगल में रहती थी पेपल के एक व्रिक्ष पे जल वो चढ़ाने जाती थी उस पेपल के व्रिक्ष के अंदर रहती थी लक्ष्मी माता एक दिन लक्ष्मी माता ने उस लड़की से ये बोला तुम मुझ को भाती हो बन जाओ अब मेरी सहेली पिता से पूछ के बतलांगी लड़की मा से बोली किस्मत वाले ही मैया के प्यार को पाते हैं हाँ प्यार को पाते हैं आओ हम दिर पावल की तुम्हे कथा सुनाते हैं जै जै लख्मी माता तुम अनधन की गाता जै जै लख्मी माता तुम अनधन की गाता अगले दिन लड़की लक्ष्मी जी के पास आती है पिता के कहने पर लक्ष्मी की सहेली बनती है सेठ के लड़की और लक्ष्मी जी बन जाती है सहेली इत दिन उस लड़की से लक्ष्मी माता तब ये बोली अपने घर चलने की उससे करती है वो बात पिता से पूछ के लड़की उनके जाती है तब साथ लक्ष्मी मा ने उस लड़की का भूब किया सतका तरा तरा के भोग बना कर उसको किया था क्या लक्ष्मी मा के चरनों में हम शीष जुकाते है हम शीष जुकाते हैं आओ हम दिर पावल की तुम्हे कथा सुनाते हैं हम कथा सुनाते हैं जे जे लक्ष्मी माता तुम अलधन की दाता जे जे लक्ष्मी माता तुम अलधन की दाता वो गन्या जब वापस आई तो बोला लक्ष्मी माने बोलो मुझे बुलाओगी तुम कब अपने घर में कन्या बोली मा को के तुम मेरे घर आना कन्या ने घर आकर अपने पिता से तब बोला हम तो गरीब है कैसे करेंगे पिता जी उनका स्वागत है बना के उनको क्या मैं खिलाओँ ये घर आएंगी जब पिता ने बोला लक्ष्मी माता खरती पूरीया लक्ष्मी माता पे सदा रखना बेटी तुम विश्वाज मा की क्रिपा से काम सभी के बनते जाते हैं हां बनते जाते हैं आओ हम दीपावल की तुम्हे कथा सुनाते हैं जय जय लक्ष्मी माता तुम अंधन की दाता पिता ने पुत्री को समझाया पुत्री ने मानी बाद अच्छी तरह से घर की सफाई करना विटियाज सारे घर में मिट्टी का तुम सुन्दर चौका लगाओ चार बाती के मुख वाला सुन्दर दीप जलाओ धर के आंगन में जब चौका लगा रही कन्या उसको वहां पे सोने का एक हार था गिरा मिला नजर उठा कर जैसे ही उसने देखा अंबर में एक छील उस हार को लेकर आई थी कहीं से मा की किरपा सबके बिगडे भाग बनाते हैं हां माग बनाते हैं आओ हम दीपावल की तुम्हे कथा सुनाते हैं जे जे लश्मी माता तुम अलधन की गाता जे जे लश्मी माता तुम अलधन की गाता मालक श्मी ने उस कन्या की चिंता मिटा दे सारी हार बेच कर लड़की ने मोजन की करी तैयारी थोड़ी देर में गणेश जी संग लक्षमी माता ताई देखके उन दोनों को लड़की मन ही मन मुसकाई फिर उस लड़की ने दोनों का स्वागत खूब किया तरो तरो के व्यंजन से धिर उनको भोग दिया माने कन्या पर भगतो थिर अपनी दया बरसाई धन की वर्शा करके उसकी सारी खीडा मिटाई सचे भगतों की संकट ऐसे मिट जाते हैं आओ हम दीपावल की तुम्हे कथा सुनाते हैं जै जै लश्मी माता तुम अंधन की गाता जै जै लश्मी माता तुम अंधन की गाता पार्दिक की अमवस्या भी जिस दिन माता आई तभी सधी पावलिक पूजी जाती लश्मी माई लश्मी मा के दत्तक पुत्र है लाडल श्रीगणे लश्मी जी के संग इन की भी पूजा होती दिशे सची शता भवस जो दोनों की पूजा करता उस प्राणी के जीवन में कोई भी कश्ट न रहता लश्मी जी गणिश जी उसका सारा कश्ट है हरते अपने भक्तों के मन की इच्छाएं पूरे करते धत्तों पर दोनों ही अपना प्रेम लटाते हैं हाँ प्रेम लटाते हैं आओ हम दीपावल की तुम्हे कथा सुनाते हैं हम कथा सुनाते हैं जै लश्मी माता तो मन धन की गाता जै जै लश्मी माता तो मन धन की गाता प्रिष्ण जिसे संबंधिते सकी और कथा है प्यारी आओ तुमको बतलाओं सुनना सारे नर नारी नर का सुर नाब कुईक दैथे था बड़ा है अत्याचारी सत्भामा की मदद से सकोमार ते क्रिष्ण मुरारी जिस दिन सकोमार कार्टिक की थी चतुर्दशी दीप चला कर अगले दिन सबने ही मनाई खुशी समुद्र मंधन से इस दिन आई थे लक्ष्मी माता जनम दिन के रूप में इस दिन को संसार मनाता निर्मल पावन मां की छवी को सारे ध्याते हैं हाँ सारे ध्याते हैं हम दिर पावल की तुम्हे कथा सुनाते हैं जै जै लक्ष्मी माता तुम्हर धन की जाता जै जै लक्ष्मी माता तुम्हर धन की जाता देवों के सिरमोर का जानन सब के कश्ट मिटाते मालक्ष मी की किरपा से सारे धन वैभव पाते दीप वली के दिन जो प्राणी इनका ध्यान लगाए उसके जीवन में धनकी कभी भक तो कमी ना आए लक्ष मी और गड़े शकियत भक्षवे बड़ी ही प्यारी इनकी दया से ही आनद पाती है दुनिया सारी दीप वली के दिन सब के घर आती लक्ष मी बाता और गड़े शजी की किरपा से सब का दुख मिट जाता शर्मा के जीवन में आनद ये बरसाते हैं हाँ ये बरसाते हैं आओ हम दीप वली की तुम्हे कथा सुनाते हैं हम कथा सुनाते हैं जै जै लक्ष मी माता तुम्हा अलधन की दाता